दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म को। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट नाम है, जितनी भी इंपॉर्टेंट वेव्स है और जितनी भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है, इस वीडियो में मैं सबको डिस्कस करूंगा वन बाय वन करके। दोस्तों, इसके बाद एक और वीडियो बनेगी इसकी, लेकिन इस 10 मिनट की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से आपको मैं feminism समझा सकूं। तो हम लोग शुरू करते हैं फर्स्ट वेव feminism से। दोस्तों, फर्स्ट वेव feminism शुरू हुई थी फ्रेंच रेवोल्यूशन से, जो 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था तब से। ये फर्स्ट वेव आई थी वोटिंग राइट्स के लिए। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये फर्स्ट वेव क्यों आई थी वोटिंग राइट्स के लिए। और इस फर्स्ट वेव को सफ्रेजेट मूवमेंट भी कहा जाता है। ये सफरेज का मतलब होता है राइट टू वोट। इस फर्स्ट वेव में जो सबसे बड़ी बड़ी लीडर्स थी उनके नाम मैं आपको गिनवाता हूँ। सबसे पहले एन ब्रैडस्ट्रीट, एफ्रा बेन और मैरी वॉल्स्टनक्राफ्ट। इनमें ये जो मैरी वॉल्स्टनक्राफ्ट है, इनको ब्रिटिश feminism की ग्रैंड मदर भी कहा जाता है, क्योंकि Vindications of the Rights of the Women नाम के वर्क को इन्होंने लिखा था, जो कि बहुत ही फेमस वर्क था फर्स्ट वेव feminism में। चार इंपॉर्टेंट वर्क्स के नाम आप याद कर लो, जैसे Thinking About Women, Sexual Politics and The Female Eunuch. अब बात करते हैं सेकंड वेव की। दोस्तों, फर्स्ट वेव में वोटिंग राइट्स की मांग हुई थी। सेकंड वेव के अंदर लिबरेशन, लिबरेशन मूवमेंट था ये। और आमतौर पे इस वेव को गायनो क्रिटिसिज्म के नाम से भी जाना जाता है। इस वेव में मेनली किस चीज़ पर फोकस किया गया कि औरतें बच्चे पैदा करें या नहीं करें, इनके राइट्स उनको होने चाहिए, जिसे रिप्रोडक्टिव राइट्स कहते हैं। डिस्क्रिमिनेशन इन फैमिली, फैमिली के अंदर भेदभाव नहीं होना चाहिए इसके लिए भी, और वर्क प्लेस, वर्क प्लेस पर भी भेदभाव नहीं होना चाहिए उनके साथ में। डोमेस्टिक वायलेंस नहीं होनी चाहिए, मैरिटल रेप नहीं होना चाहिए, मतलब शादी के बाद में अगर उसकी इच्छा ना हो तो पति उससे ज़बरदस्ती नहीं करेगा, और कुछ लीगल इश्यूज़ पे भी फोकस किया गया। अब इस सेकंड वेव का टाइम स्पेन था 1960s से लेकर 1970s तक का। वैसे तो थर्ड वेव आने तक ये वेव चलती रही थी, कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं है, लेकिन मेनली ये एक्टिव थी 1960s से लेकर 1970s तक, और ये शुरू हुई थी यूएस से, यूनाइटेड स्टेट्स से। ऐसा माना जाता है एक अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिक हैं एलिन शोवाल्टर, उन्होंने एक वर्क लिखा था a literature of their own. इस वर्क से इसकी शुरुआत मानी जाती है। और दोस्तों, इन्होंने ही इस गायनो क्रिटिसिज्म वाली टर्म को कॉइन आउट किया था। इनके अलावा आपको एक और नाम नोट करना चाहिए, कैरोल हेनिच। ये भी एक बहुत बड़ा नाम है और इनका एक फेमस वर्क है द पर्सनल इज पॉलिटिकल, 1969 का ऐसे है। ये सेकेंड वेव feminism में रेडिकल फेमिनिस्ट थी। अब मैं आपको बताता हूँ थर्ड वेव feminism के बारे में। इस वेव का मेनली फोकस था पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट इंटरप्रिटेशंस पर। ये 1990 से 2008 तक चली थी। अब जैसा मैंने बोला कि इनका मेन फोकस था पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट इंटरप्रिटेशंस पर, तो इसका मतलब ये है कि इनका मेन फोकस था इंडिविजुअलिज्म और डाइवर्सिटी पर। इस वेव को शुरू करने का क्रेडिट दिया जाता है रेबेका वॉकर को।
उन्होंने एक वर्क लिखा था बिकमिंग the third wave 1992 का एक आर्टिकल लिखा था। वर्क नहीं था, ये आर्टिकल था। इनके अलावा जेनिफर बमगार्डनर और एमी रिचर्ड्स जिन्होंने फ़ेमस वर्क्स लिखे थे, और जैकलीन रोज़, इनका नाम तो आपने ज़रूर सुन रखा होगा, जैकलीन रोज़, इन्होंने सिल्विया प्लाथ के वर्क्स को एग्जामिन किया था, कुछ फेमिनिस्ट इंटरप्रिटेशंस निकाली थी जिसका नाम दिया था the haunting of Sylvia Plath. मतलब आप देखना सेकेंड वेव तक सिर्फ़ वाइट वुमेन की बात की जा रही थी, अब ब्लैक वुमेन भी शामिल हो चुकी थी इसके अंदर। ब्लैक हो, ब्राउन हो या वाइट हो, सब है तो वुमेन ही। इसके बाद fourth wave शुरू होती है 2008 से, जिसको शुरू किया था कीरा कोकरेन ने। ये एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट और नोवेलिस्ट हैं दोस्तों। इन्होंने एक फ़ेमस वर्क लिखा था, all the rebel women, the rise of fourth wave feminism. देखो ये जो मूवमेंट है ये टेक्नोलॉजी से कनेक्टेड है और इसके अंदर साइकोलॉजी पर फोकस किया गया। अब यहाँ तक मैंने आपको चार वेव्स के बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, शुरू से शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ पहली बार feminism पर लिखना किसने शुरू किया होगा। सिमन डी बेवर का नाम आपने सुना होगा। उन्होंने कहा था कि एक इटालियन फ्रेंच पोएट थी क्रिस्टीन डी पिसान, वो फ़र्स्ट वुमेन थी जिन्होंने feminism के बारे में लिखना शुरू किया। सिर्फ 25 साल की उम्र में जब वो विडो हो गई, उनके तीन बच्चे थे, तो उन्होंने लिखकर अपनी अर्निंग्स करना शुरू की, पैसे कमाना शुरू किया। उन्होंने तीन इंपॉर्टेंट वर्क्स लिखे थे, epistle to God of love, the book of three virtues, the book of the city ladies. ये तीन इंपॉर्टेंट वर्क थे। अब इनके बाद में मैरी वॉल्स्टनक्राफ्ट। मैरी वॉल्स्टनक्राफ्ट ने मिल्टन की भी बात की और पोप और रूसो की भी बात की। इनको grand mother of British feminism भी कहा जाता है। इन्होंने एक फ़ेमस वर्क लिखा था thoughts on the education of daughters और vindications of the rights of women. ये तो फ़ेमस वर्क है ही, सभी जानते हैं। और इन सब के अलावा एक रेडिकल फेमिनिस्ट वर्क और है इनका, मारिया और the wrongs of women नाम का। इनके बाद में नाम आता है वर्जीनिया वुल्फ का, जिन्होंने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस पर काम किया था और a room of one's own नाम के एक फ़ेमस वर्क को लिखा था। मार्गरेट फुलर और जॉन स्टुअर्ट मिल ने भी feminism पर बहुत काम किए थे। ये सब शुरुआत करने वाले लोग थे feminism की। अब हम बात करते हैं फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म में कौन-कौन से अलग-अलग टाइप्स चलते हैं। सबसे पहली टर्म है, इंपॉर्टेंट टर्म है गाइनो क्रिटिसिज्म। इसको कॉइन आउट किया था एलन शोवाल्टर ने अपने एक फ़ेमस ऐसे टुवर्ड्स फेमिनिस्ट पॉलिटिक्स में। दूसरा जो टाइप है वो है मटेरियलिस्ट feminism. इसमें कैपिटलिज्म और पैट्रियार्की को हाईलाइट किया जाता है और इसमें फोकस ये रहता है कि औरतों के जो ट्रेडिशनल टास्क अभी तक चलते आए हैं उनके बर्डन को कम किया जाए। जैसे फॉर एग्जांपल औरतें बहुत लंबे टाइम से डोमेस्टिक जॉब्स करती आई हैं, जिनके लिए उन्हें कोई भी पैसा नहीं मिलता है। और इकोनॉमिक कंट्रोल जो आदमी के हाथ में रहता है तो उसकी वजह से वो औरतों को दबाने में सक्षम होता है। तीसरा इंपॉर्टेंट टाइप है साइको एनालिटिक Feminism. इसके अंदर अनकॉन्शियस ऑपरेशन पर फोकस किया जाता है कि अनकॉन्शियसली किस तरीके से दबाया जाता है औरतों को, मतलब औरतों को किस तरह से साइकोलॉजिकली इन्फ्लुएंस करके उनसे काम करवाए जाते हैं, उस पर फोकस किया जाता है। एक और टाइप है कल्चरल Feminism का, जिसमें क्या फोकस किया जाता है कि सोसाइटी में, मॉडर्न सोसाइटी सबसे ज़्यादा हर्ट किस चीज़ से हुई है, मस्कुलिन बिहेवियर को प्रमोट करने से कि मर्द बन, आदमी बन, आदमी रोते थोड़ी है। तो ये कल्चरल Feminism क्या कहता है कि सोसाइटी में इस चीज़ को बैलेंस करने के लिए हमें फेमिनिन बिहेवियर को प्रमोट करना पड़ेगा। किस तरीके से कि आदमी से ज़्यादा काइंड वुमेन होती है, आदमी से ज़्यादा जेंटल वुमेन होती है और उसमें सहन शक्ति भी बहुत होती है जो आदमियों में नहीं हो सकती है। तो इस तरीके से बैलेंस बनेगा। कल्चरल Feminism इस पर फोकस करता है। नेक्स्ट आता है इको Feminism. इको Feminism का फोकस किस चीज़ पर रहता है कि औरतें जो होती है प्रकृति के समान ही उनके अंदर नर्चरिंग वैल्यूज़ होती है। जैसे पेशेंस होता है प्रकृति के समान, कोऑपरेशन अच्छा कर लेती हैं और नर्चरिंग तो है ही। तो ये इको Feminism किस पर फोकस करता है कि सोसाइटी की जो ओरिजिनल कंडीशन है वो मैट्रियार्कल है, पैट्रियार्कल नहीं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है लिबरल Feminism का कॉन्सेप्ट। इसमें क्या माना जाता है कि सारे इंडिविजुअल, सारे इंसानों को खुली छूट देनी चाहिए कि वो अपनी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ और राइट्स को खुद तलाशें। ये लिबरल Feminism ऐसा बिल्कुल नहीं मानता कि वुमेन में दिमाग नहीं होता और वो फिजिकली इतनी कैपेबल नहीं होती कि इंसानों के बराबर काम कर सके। ये ऐसी किसी चीज़ को नहीं मानता लिबरल Feminism. ये जेंडर इक्वलिटी की बात करता है, सोशल, लीगल और पॉलिटिकल राइट्स की बात करता है। इसके बाद आता है रेडिकल Feminism. रेडिकल Feminism थोड़ा हटके है, किस तरीके से कि ये पूरी तरह से कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर को कंप्लीटली ख़त्म कर देना चाहता है। इसके लिए इस कॉन्सेप्ट की क्या राय है कि औरतों के पेट में बच्चा नहीं पलना चाहिए, बल्कि पेट के बाहर पालने की कोशिश करनी चाहिए, जिससे जो बच्चे को पालने और बड़ा करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी औरत के हाथ में ना आए। और न्यूयॉर्क में जो रेडिकल Feminism आया था उसको N Y R W, New York radical women feminism कहा जाता है। उस वेव का एक फेमस स्लोगन था sisterhood is powerful, sisterhood is powerful, इसको नोट कर लो। और इसी रेडिकल Feminism में एक और ग्रुप था रेड स्टॉकिंग्स नाम का। इस ग्रुप का नाम रेड स्टॉकिंग्स ब्लू स्टॉकिंग्स से निकल कर आया था। इसके बाद आता है मार्क्सिस्ट Feminism. इसमें क्या फोकस किया जाता है कि औरतों का जो, औरतों को जो दबाया जा रहा है ये कैपिटलिज्म और प्राइवेट प्रॉपर्टी के थ्रू दबाया जा रहा है। ये मार्क्सिस्ट फेमिनिस्ट क्या आर्ग्यू करते हैं कि औरतों को बराबर लाने के लिए, वुमेन की लिबरेशन के लिए हमें फिर से रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को। ये मार्क्सिस्ट फेमिनिस्ट मेनली इंस्पायर्ड थे कार्ल मार्क्स से और फ्रेडरिक एंगल्स से। फ्रेडरिक एंगल्स ने एक फेमस वर्क पब्लिश किया था origin of the family, private property and state 1884 में। दोस्तों ये बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर मार्क्सिस्ट Feminism को आप पढ़ रहे हो तो। इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी टर्म्स के बारे में बताया, बहुत सारे मूवमेंट्स के बारे में बताया और तीनों वेव्स के बारे में बताया। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अभी और डिस्कस करनी है Feminism में हमको। फिलहाल मैं आज की इस वीडियो को यहीं रोक रहा हूँ, बाकी की हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म में जितनी भी इंपॉर्टेंट टर्म्स थी वो समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।